Hello everyone, this is Sujit Kumar Jha and you are watching IRODOV School of Physics. इस वीडियो में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस करने जा रहे हैं जिसका नाम है Electric Field. और इस टॉपिक का वेट बहुत सारे स्टूडेंट कर रहे थे, तो आज मैंने सोचा कि इस पर एक डिटेल लेक्चर वीडियो बनाया जाए। ध्यान से समझिएगा और डिटेल लेक्चर वीडियो मैं बना रहा हूँ, इस कारण से छोटे-छोटे बातों को भी मैं बहुत अच्छे से आपको समझाऊंगा। देखिएगा, Electric Field क्या होता है। कोई भी चार्ज किसी अनदर चार्ज पे सीधा फोर्स नहीं लगाता है, पहले अपने चारों तरफ एक फील्ड क्रिएट करता है। फील्ड, एक चार्ज अपने चारों तरफ फील्ड क्रिएट करता है और उस फील्ड में यदि कोई अनदर चार्ज आता है तो उस पर फोर्स लगता है। That force is said to be electrostatic force. मतलब ये चार्ज का इलाका है, एक चार्ज अपने चारों तरफ एक इलाका, एक फील्ड क्रिएट करता है। समझिएगा, जैसे मान लीजिए आपको यदि किसी चीज़ पे फोर्स लगाना हो, आपको यदि गेट खोलना हो तो आप गेट के पास जाइएगा, फिर हाथ से उसको पकड़ के खींचिएगा, आप हाथ के सहारे उस गेट को खींचिएगा, गेट को खोलिएगा। लेकिन एक चार्ज जब दूसरे चार्ज पे फोर्स लगाता है, एक चार्ज जब दूसरे चार्ज पे फोर्स लगा रहा होता है तो कुछ भी कोई सहारा तो दिखता नहीं है, तो एक इमेजिनरी, एक, अ, इमेजिनरी सहारा बनाया गया, ठीक है, मतलब समझाने के लिए समझ सकते हैं आप। एक चार्ज जब दूसरे चार्ज पे फोर्स लगाएगा तो किस तरीके से लगाएगा, किस सहारे के द्वारा लगाएगा, इसको एक कॉन्सेप्ट का नाम दिया गया, that is called electric field. Electric field को यदि डिफाइन किया जाए, the space around the charge particle in which another charge particle experience electrostatic force said to be electric field. फिर से सुनिएगा, the space around the charge particle in which another charge particle experience electrostatic force said to be electric field. Okay, तो ये Electric Field है। देखिए, जैसे मान लीजिए यहाँ पे कोई Q charge particle है तो अपने चारों तरफ एक फील्ड क्रिएट करेगा और इस फील्ड में यदि कोई Q अनदर charge particle आ गया तो उस पर फोर्स लगेगा, ठीक है ना, यही पॉइंट है। अब यहाँ पे इस Electric Field के कॉन्सेप्ट को मैं बहुत बारीकी से आपको समझाता हूं, समझिएगा इस पॉइंट को। देखिए, इस Q चार्ज का यहाँ पे क्या था कि जब ये Q चार्ज नहीं होगा तो भी इस चार्ज का वो एक टर्म प्रेजेंट होगा, that is called electric field. इस चार्ज का यहाँ पे पहले से Electric Field था, जब ये स्मॉल क्यू चार्ज नहीं भी था तो भी होगा, जैसे ही ये चार्ज आ गया तो इस पे फोर्स लगने लगा। ये Electric Field का वैल्यू कितना होगा, इस कॉन्सेप्ट को बहुत यूनिक मेथड से मैं आपको बताने वाला हूं। देखिएगा, इस क्यू चार्ज के चलते इस पे फोर्स कितना लगेगा, के यहाँ पे क्यू वन मान लेते हैं, के क्यू क्यू वन बाई डिस्टेंस का स्क्वायर मान लेते हैं, डिस्टेंस आर है, ये लगेगा। यदि मान लीजिए यहाँ पे क्यू टू चार्ज को रख दिया गया तो फोर्स कितना लगने लगेगा, K Q Q two by distance का स्क्वायर। यदि यहाँ पे क्यू थ्री रख दिया गया, अब फोर्स कितना लगने लगेगा, K Q Q three by R square. इसका मतलब है कौन सा चीज इस चार्ज का यहाँ पे नहीं बदल रहा है, K Q by R square. देखिए K Q by R square सब में है ना, K Q by R square सब में है, बस बदल कौन रहा है, क्यू वन आ गया तो क्यू वन, वो term into Q one force लगा, क्यू टू आ गया तो वो term into Q two force लगा, क्यू थ्री आ गया तो ये वाला term into Q three force लगा। ये जो टर्म है ना, that is called electric field of this capital Q charge at that point. Okay, तो electric field का कॉन्सेप्ट आपको समझ में आ गया होगा। ये electric field को electric field strength भी कहते हैं, electric field intensity भी कहते हैं, ठीक है। आगे हम लोग पढ़ेंगे इसको इलेक्ट्रिक फ्लक्स डेंसिटी भी कहेंगे। और ये सब कुछ कुछ पॉइंट है जो समझना है, डिफरेंट डिफरेंट नाम से इसको जाना जाता है, या शॉर्ट फॉर्म में इसको सीधा electric field भी हम कर सकते हैं। तो electric field यहां से आप देख सकते हैं, electric field का वैल्यू कितने के बराबर आ रहा है, फोर्स पर यूनिट चार्ज। और चूंकि electric field को टेस्ट करने के लिए चार्ज को यहाँ पे रखा गया था, इसलिए ये स्मॉल क्यू चार्ज जो है ये test charge कहलाएगा, ठीक है, ये test charge कहलाएगा। ये बहुत ही स्मॉल होना चाहिए, ये test charge क्या होना चाहिए, बहुत ही स्मॉल होना चाहिए, नेग्लिजिबल होना चाहिए, ठीक है। कैसे, क्यों नेग्लिजिबल होना चाहिए, ये पॉइंट एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है। ये जो स्मॉल क्यू चार्ज है, test charge negligible क्यों होना चाहिए, समझिएगा। जैसे मान लीजिए कि एक ऑब्जेक्ट है, ठीक है, ये electric field इस पॉइंट पे क्रिएट कर रहा था, कर रहा होगा, लेकिन यदि यहाँ पे एक क्यू चार्ज आ गया तो क्या इसके चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन में अंतर पड़ेगा? बिल्कुल, ये चार्ज भी तो इसको रिपेल करेगा, यदि निगेटिव चार्ज होगा तो इसको अट्रैक्ट करेगा, तो चार्ज का डेंसिटी जो इस ऑब्जेक्ट पे होगा उसमें वेरिएशन आएगा, ठीक है। तो इस, इस ऑब्जेक्ट के कारण जो यहाँ पे electric field था वो बदल जाएगा। क्यों बदला? इस चार्ज के आने के कारण बदला, ठीक है। तो ये चार्ज आए भी और चेंज भी ना हो इसका चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन, इस, इसके लिए क्या होना चाहिए, स्मॉल क्यू चार्ज बहुत ही छोटा होना चाहिए, बहुत ही स्मॉल magnitude का होना चाहिए, ठीक है। तो यहां पे test charge को जब आप डिफाइन करोगे तो electric field इक्वल टू हो जाएगा limit Q tends to zero F by Q. अब यहां पे ये test charge है, तो test charge स्मॉल क्यों होना चाहिए, ये कॉन्सेप्ट भी क्लियर हो गया। Electric field क्या होता है, ये कॉन्सेप्ट भी क्लियर हो गया, ठीक है। तो इस तरीके से electric field को electric force per unit charge आप डिफाइन कर सकते हैं, electric field strength को electric force per unit charge आप डिफाइन कर सकते हैं। तो इस तरीके से electric field को हम लोगों ने डिफाइन करना सीखा। अब आगे बढ़ते हैं electric field में, देखिएगा तो जैसे ये कैपिटल क्यू चार्ज है, आर डिस्टेंस पर जो इसका Electric field होगा वो कितने के बराबर होगा, K Q by R square के बराबर होगा। ये Electric field होगा K Q by R square के बराबर होगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। और test charge के टर्म में, test charge के टर्म में Electric field कितना हो जाएगा, फोर्स पर यूनिट चार्ज के बराबर हो जाएगा। लिमिट क्यू टेंड्स टू जीरो आप लिख भी सकते हैं, नहीं भी लिख सकते हैं, लेकिन ये समझ के चलना है कि यदि ये test charge है तो ये बहुत ही स्मॉल magnitude का होगा। ये Electric field हो गया। देखिए ये Electric field था सिंगल charge particle के कारण, ओनली वन charge particle कितना Electric field क्रिएट कर रहा था ये हम लोगों ने देखा। लेकिन यदि मल्टीपल चार्ज सिस्टम होगा तो Electric field कितना होगा, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है। यदि मल्टीपल चार्ज सिस्टम होगा तो Electric field कितना होगा, समझिएगा इस बात को। मल्टीपल चार्ज के कारण Electric field, देखिए जैसे यहां पे Q1 है, यहां पे Q2 है और यहां पे Q3 है, ओके। तो ये जो Q1 है यहाँ पे Electric field इस डायरेक्शन में क्रिएट कर रहा होगा, इसको E1 vector कर देते हैं, इस डायरेक्शन में क्रिएट कर रहा होगा Q2, ये इसको E2 vector कर देते हैं, ये Q3 जो है इस डायरेक्शन में Electric field क्रिएट कर रहा होगा, इसको E3 vector कर देते हैं। अब इस पॉइंट को समझिए, यहां पर जो नेट Electric field होगा क्या उसको आप सीधा जोड़ सकते हैं? नहीं। क्यों? क्योंकि Electric field एक वेक्टर क्वांटिटी है, तो आप इसको सीधा नहीं जोड़ सकते। तो वेक्टर को जोड़ने का तरीका क्या होता है, वेक्टोरिकली इसको जोड़ दिया जाए, that is called superposition of electric field. तो electric field, electric field due to multiple charge system is given by vector sum of all the electric field present at that point at which we have to find electric field. Okay, तो electric field जो इस point पर आएगा that is given by vector sum of all the electric field present at that point. इस तरीके से Electric field के वेक्टर समेशन से यहाँ पे नेट Electric field निकलेगा। इस पे मैं एक एग्जांपल आपको बता देता हूं, देखिएगा, समझिएगा इस पॉइंट को। ये तो क्लियर हो गया ना, अब आगे बढ़ते हैं हम लोग। जैसे मान लीजिए, जैसे मान लीजिए कि दो चार्ज है, दोनों का magnitude सेम है, ठीक है, दोनों के बीच का जो सेपरेशन है ये टू ए है, इसके मिडिल पॉइंट से एक्स डिस्टेंस पे Electric field का वैल्यू बताना है, इसके मिडिल पॉइंट से एक्स डिस्टेंस पे Electric field का वैल्यू बताना है। तो इस क्यू चार्ज का Electric field इधर होगा, इस क्यू चार्ज का Electric field इधर होगा, होगा ना। अब यहां पर देखिए दोनों का Electric field का वैल्यू सेम होगा, ये थीटा होगा तो ये थीटा होगा, ये भी थीटा होगा और ये भी थीटा होगा, कोई दिक्कत नहीं है। यहां पर जो नेट Electric field है ई नेट, ई नेट कितना मिलेगा भाई, टू ई कॉस थीटा मिल जाएगा, टू ई कॉस थीटा मिलेगा Electric field. अब ई का वैल्यू क्या, इस क्यू चार्ज के चलते इस पॉइंट पे Electric field, ये एक्स है, ये ए है, यहां से यहां तक, यहां से यहां तक ये कितना ए, तो ये कितना हो जाएगा root under A square plus X square. It means that electric field is given by E का वैल्यू कितने के बराबर हो जाएगा, K Q by A square plus X square. तो ई नेट का वैल्यू यहां पे पुट कर देते हैं, तो ई नेट का वैल्यू कितने के बराबर आ गया, Two K Q by A square plus X square. And what is the value of cos theta? Base by hypotenuse, x by root under A square plus X square. ये आ गया नेट Electric Field. इसको आप यदि लिखिएगा तो ये कितना आ जाएगा, two K Q X by two K Q X by A square plus X square to the power three by two. This is the value of net electric field. इस क्यू इस क्यू, क्यू चार्ज के चलते इस पॉइंट पर जो नेट Electric Field निकला है ये निकला है। अब देख सकते हैं ये, अ, एस सी वर्मा के क्वेश्चन नंबर 32 में 32 क्वेश्चन है, देख लीजिएगा इसको। क्वेश्चन नंबर 32 या 33 होगा, ज़्यादा चांस है क्वेश्चन नंबर 32 ही हो, ठीक है। तो ये क्वेश्चन है। अब ई नेट का वैल्यू आप ऐसे निकाल सकते हैं, ठीक है। अब इसमें एक पॉइंट आता है, इसका ग्राफ यदि आप ड्रॉ करना चाहते हैं, यहाँ पे थोड़ा सा डीप चलते हैं और इस, इसी क्वेश्चन को, मतलब इस पॉइंट को थोड़ा और डिटेल करते हैं। इस Electric Field का एक्स के साथ ग्राफ क्या बनेगा ये हम लोग देख लेते हैं, ठीक है। देखिएगा यदि एक्स का वैल्यू जीरो हो जाए तो नेट Electric Field क्या हो जाएगा, जीरो। इस पॉइंट पे, इस पॉइंट पे electric field, if x equal to zero then electric field zero, ठीक है ना, क्लियर है ये पॉइंट। अच्छा, if, if x is much less than a, x zero नहीं है बस, लेकिन बहुत छोटा है, ठीक है, तो क्या हो जाएगा, A square plus X square, A square plus X square nearly equal to A square. X तो बहुत छोटा है ना, नेग्लेक्ट हो जाएगा। तो यहाँ पे ई नेट क्या आ जाएगा फिर, two K Q X by A cube, ये आ जाएगा। इस केस में Electric Field, ये फर्स्ट पॉइंट हो गया, ये सेकेंड पॉइंट, ठीक है, इसको सेकेंड नाम दे देते हैं। तो यहाँ पे क्या हो गया, ई नेट जो आ गया डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू एक्स आ गया। अब मतलब स्ट्रेट लाइन, ऑरिजिन से स्टार्ट होके स्ट्रेट लाइन ग्राफ हो जाएगा, ठीक है। अब थर्ड, यदि x का वैल्यू बहुत बहुत बड़ा हो जाए ए से, तो x square plus A square, अब एक्स स्क्वायर हो जाएगा, तो उस केस में क्या हो जाएगा, A square plus X square nearly equal to X square. तो इस केस में ई नेट कितना आ जाएगा भाई, two K Q X by X cube, ये कैंसिल आउट हो जाएगा, तो ये two K Q by X square आ जाएगा। मतलब इस केस में Electric Field क्या आ गया, E net inversely proportional to X square आ गया ना, मतलब अब पैराबोलिक ग्राफ बन जाएगा। ऑरिजिन से स्टार्ट होके स्ट्रेट लाइन होके पैराबोलिक डिक्रीज करने लगेगा, मतलब इसका ग्राफ कैसा हो जाएगा, ठीक है, कुछ ऐसा ग्राफ हो जाएगा इसका, कुछ ऐसा ग्राफ हो जाएगा यहाँ पे। ओके, तो एक पॉइंट होगा जहाँ पे ये पीक पे पहुंचेगा। क्या होगा, एक ऐसा पॉइंट होगा जहाँ पे ये पीक पे पहुंचेगा। अब ये पॉइंट कैलकुलेट करने के लिए मान लीजिए आपसे पूछ दिया गया कि what is the value of x in terms of a so that electric field, value of net electric field becomes maximum, ठीक है, तो क्या होना चाहिए एक्स का वैल्यू ए के टर्म में हम देख लेते हैं। तो यहाँ पे क्या है, अब मैक्सिमा मिनिमा का कॉन्सेप्ट आपको लगाना होगा।
ठीक है, तो apply the concept of maxima minima and then calculate the value of x in terms of a so that maximum electric field, uh, will be produced at that point. Okay, and what is the value of maximum electric field? तो ये दोनों पॉइंट, दोनों केस यहाँ से निकल सकता है। तो देख लेते हैं क्या होगा वो। देखिएगा, इन सबों का तो जरूरत है नहीं, इसलिए साफ कर देते हैं। देखिएगा, अब नेट Electric Field का जो इक्वेशन है, नेट Electric Field का इक्वेशन क्या है भाई, ये है two K Q X by A square plus X square to the power three by two. Differentiate कर देते हैं D by D X, X के टर्म में एक्स का वैल्यू निकालना है, ए के टर्म में एक्स एक्चुअली कैलकुलेट करना है, तो इसको डिफ्रेंशिएट कर दीजिए। तो टू के क्यू कांस्टेंट है, you by we के टर्म में डिफ्रेंशिएशन होगा, ऊपर हो जाएगा A square plus X square to the power three by two, X का डिफ्रेंशिएशन वन माइनस होगा, ठीक है, पहले ये कांस्टेंट रख गया, एक्स का डिफ्रेंशिएशन वन माइनस लिखे, फिर एक्स को कांस्टेंट रख के इसका डिफ्रेंशिएशन, तो थ्री बाई टू पावर में थ्री बाई टू मल्टीप्लिकेशन में आएगा A square plus X square, three by two में से क्या होगा वन सब्ट्रैक्ट हो जाएगा, three by two minus one, one by two हो जाएगा, इंटू एक्स स्क्वायर का डिफ्रेंशिएशन टू एक्स होगा ना ऐसा। इसको डिफ्रेंशिएट करके देख लीजिए, A square plus X square to the power three by two, तो three by two A square plus X square, three by two minus one, और इसके अंदर वाले का डिफ्रेंशिएशन ए स्क्वायर का डिफ्रेंशिएशन जीरो और एक्स स्क्वायर का ये टू टू कट गया, ठीक है, ये टू टू कैंसिल आउट हो जाएगा, बाई इसका स्क्वायर हो जाएगा, तो A square plus X square का ये क्यूब आ गया, ठीक है, यहाँ तक। अब आप यहाँ से एक्स का वैल्यू ए के टर्म में निकाल सकते हैं जहां पे Electric Field मैक्सिमम होगा। देखिएगा यहाँ पे, तो ये इसको जीरो कर दीजिए, तो टू के क्यू, ठीक है। अब यहां से क्या आ गया, A square plus X square to the power three by two minus three X square A square plus X square to the power one by two by A square plus X square का cube that is equal to zero. तो ये मल्टीप्लाई होकर जीरो हो जाएगा, आप टू के क्यू ये डिवाइड होकर जीरो हो जाएगा, बच क्या जाएगा, A square plus X square to the power one by two common आ जाएगा, तो क्या हो जाएगा A square plus X square to the power one by two common कर लीजिएगा, थ्री बाई टू में से तो A square plus X square बचेगा, तो A square plus X square minus three X square that is equal to zero. तो ये तो जीरो हो नहीं सकता, ये जीरो होगा, तो एक्स का वैल्यू कितना आ गया, A square minus two X square equal to zero. क्या आ गया, A square minus two X square equals to zero. तो एक्स का वैल्यू कितना आ गया, plus minus A by root two, ठीक है। Plus minus A by root two कहने का क्या मतलब है, plus minus A by root two कहने का मतलब है कि जो चार्ज था, ठीक है, जैसे ये क्यू चार्ज था, ये क्यू चार्ज था, तो ऊपर भी एक पॉइंट होगा जहां पे मैक्सिमम होगा, नीचे भी एक पॉइंट होगा जहां पे मैक्सिमम होगा, ठीक है।
और ये कितने के बराबर होगा? ए बाई रूट टू के बराबर होगा। ऐसे करके आप कैलकुलेट कर सकते हैं एक्स का वैल्यू ए के टर्म में, ठीक है। तो ये ए बाई रूट टू आ गया, ठीक है ना। तो अब यहाँ पे आप नेट Electric Field का वैल्यू कैलकुलेट कर सकते हैं। तो what is the value of net electric field, तो नेट Electric Field का वैल्यू लिख दीजिए कितने के बराबर आता है। तो नेट Electric Field ये अब आप लिखने जाइएगा तो नेट Electric Field कितना हो जाएगा, टू के क्यू, एक्स के जगह पे A by root two, A square plus X square, A square plus X square, A square by two, to the power three by two, इसको सॉल्व कर सकते हैं आप। This is the maximum electric field. तो अभी हम लोगों ने सीखा कैसे पॉइंट चार्ज के कारण Electric Field कैलकुलेट होता है। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग कुछ और भी इस पे पॉइंट सीख लेंगे। Thank you.